दोस्तों नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आप सबका Jeevan Utsah News पर। कोरोना महामारी संक्रमण के चलते प्रदेश सरकार द्वारा लोगों की सुविधाओं के लिए क्वारंटाइन की फैसिलिटी दी गई है, जिसके अनुसार जो लोग बाहरी राज्यों से हिमाचल प्रदेश में आ रहे हैं, उन्हें क्वारंटाइन होम में जाना है या इंस्टीट्यूशनल जाना है, या प्रशासन उस आधार पर तय करता है जहाँ से वह लोग आ रहे होते हैं। एक बड़ा ही अजीब मामला आज सामने आया, जिसमें बिना परमिशन एक वीआईपी रिजॉर्ट ने एक कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति को ठहरा दिया। हालाँकि ये कोरोना पॉजिटिव बाद में निकला, किंतु इस रिजॉर्ट को परमिशन नहीं थी किसी व्यक्ति को ठहराने की और उस व्यक्ति को सरकार ने, प्रशासन ने इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन के लिए जाने के निर्देश दिए थे, किंतु वह व्यक्ति वहाँ ना जाकर किसी प्राइवेट रिजॉर्ट में रुक गया और बाद में वह व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव आया। उस रिजॉर्ट को अब सील कर दिया गया है। दरअसल इस रिजॉर्ट में, जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक व्यक्ति बिना अनुमति के रह रहा था। आइए जानते हैं पूरी रिपोर्ट उपायुक्त सिरमौर डॉक्टर आर के पृथ्वी जी से क्या कहा इन्होंने।
जिला सिरमौर में परसों रात को पांवटा से एक केस पॉजिटिव आया था। एक व्यक्ति गुजरात से जो वहाँ पे पहुँचा था, उसमें जब टेस्टिंग की गई तो वो होटल में रुका हुआ था, जब को जबकि उसको इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन में रहना चाहिए था। तो जैसे उसकी टेस्टिंग कराई, पॉजिटिव आया, तो वीआईपी रिजॉर्ट ने ना तो कोई परमिशन ली हुई थी कि हमारा जो पेड क्वारंटाइन के लिए एलिजिबल है। तो जैसे हमने एसडीएम साहब से रिपोर्ट ली, टूरिज्म डिपार्टमेंट से रिपोर्ट ली, उसके बाद उसमें वायलेशन पाई गई तो उस होटल को सील कर दिया आगामी आदेशों तक। वहाँ पे जो भी उस व्यक्ति के कांटेक्ट में लोग आए थे सभी की टेस्टिंग कर ली है। उस टेस्टिंग का अभी रिजल्ट अवेटेड है।